हेलो दोस्तों नमस्कार इस्टाक मारके शेयर उडू चैनल में आपका स्वागत है अभी हम बात करने वाले हैं इनफी बीम अवेन्यू लिम्टेट शेयर की क्योंकि इसके समन्द में जो 24 फरोरी को मीटिंग हुई है उसमें कुछ बहुत बड़े-बड़े नीडे लिये गये हैं जिसके बार में हम टीटेल से चर्चा करने वाले हैं कि वह नीडे क्या है और उस नीडे का इस शेयर पे क्या प्रभाव परने वाला है तो अगर हम सबसे पहले इसके ब्रीप की अगर बात कर लें तो यह जो कंपनी है इनफे बीम अमेन्यू फिलहाल एक यूएस की बढ़ी कमपनी हैं जो कि इसकी सबसेडरी है उसमें कुछ इस्टाच यह बेचने वाली है इस इन्वेश्मेंट करने वाली है उसके बारे में हम इसमें देकने का प्रयास करेंगे औहुंप कुछ और भी नीडे लिये गया है जिसके बारे में दीटील से देखेंगे तो चल भी लगता दिखाई दे दे अगर अपर सर्कुट नहीं भी लगता है तो इसमें अच्छी खासी तेजी आती हुए दिखाई दे सकती है क्योंकि यह जो अभी निज लिकल के सामने आया है जिस अभी हम आगे देखने वाले हैं उसमें बहुत बड़े बड़े नीड़े लिए हैं जिसका फाव जो है सोमवार को आपने को मिलेगा अगर हम बात करें इसके तेस्ट तारिक का जो ट्रेडिंग होई है उसकी तो इसमें 34 रुपे फिलाल बंद होता हुआ दिखाई दिया है जबकि अगर पान दिन के चार पेटन की बात करें तो यह लगबग चार परसंट का यह कंपनी रिटर्न लिकाल के देते हुए दिखाई दी है बात करें एक टेल डेट की तो एक टेल डेट में इस कंपनी ने लवक 56-67% का रिटर्न लिकाल के दिया है जबकि एक साल की अगर हम बात करें तो 116% का रिटर्न लिकाल के यह कंपनी दे चुकी है अकर मैक्सिम आपको यहाँ पर बता दूँ कि यह जो कंपनी है इनफे बीम अवेन्यू लिम्टेड यह फिलाल जो है पेमेंट गेटवे के संबन्द में काम करती हुए दिखाई देती है और इसका करवार नो के वल इंडिया में है बलकि इसका करवार बीदेशों में भी अच्छा खासा द दे रहा है अगर बात करें जो एनांस्मेंट या न्यूज लिकल के सामने आई है उसकी तो यहाँ पर आप देख रहे हैं यह जो कंपनी है फिलाल 24 तारी को इसमें मीटिंग होती हुई दिखाई दे रही है बोर्ड मीटिंग और इसी संदर में कुछ बड़े-बड़े इतल से यहां बता रहा हैं कि यह जो कंपनी है उसमें चीडार किया गया है और एप्रूब दिया गया है कि 20 परसेंट यह इस टाक खरिकते हुए दिखाई देगी किसमें यह कंपनी है जो कि यॉएस बेस कंपनी है जिसका नाम nduk कारपरशन लिमिटेड है उसमें फिलाल 20 परसेंट का इस्टाक खरते हुए दिखाई देगी और एकार्डिंग तू एक्सड़क कर्परेशन उट बिकम एंड एसोसियेट कमपनी ये फिलाल बनते हुए दिखाई देने वाली है तो यहां पर आप देख रहे हैं कि यह जो कमपनी है फिलाल 20 परसेंट का इस्टाक खरते हुए दिखाई देने वाली है जिसके बारे में अभी हम रिज कंपनी एक खोलने वाली है जो ifsC gift city है वहां पर और वहां पर यह फिलाल गेटवे से सब्मन्दी चीजों पर काम करते हुए दिखाई देने वाली है के अलबा जो तीसरा यहां पर निड़े लिया गया यहां पर बता रहा हैं कि सीडर करने कितना कि इस इन्वेस्मेंट का लग पच्चासी हजार सेरों का यह इस कम्पनी में इसके बारे में बता रहे हैं कि जो ऐक प्राइवेट कंपनी हैं उसमें यह फिलाल 85,000 जो share हैं उसके जो dis investment के लिए approval फिलाल मिलता हुआ इसमें दिखाई दिये रहा है और ये जो company है फिलाल जो C8 company है Infabim Avenue Limited की तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो 20% का यह acquisition करने वाली है उसके बारे में तो यहाँ पर यह बता रहे हैं कि इसका जो net worth है वो फिलाल 2.73 million का इसका USD dollar में इसका total net worth होता हुआ दिखाई दे रहा है जबकि इसका जो turnover यहाँ पर दिखाई दे रहा है अब अगर हम बात करें इस company के बारे में तो जो एक्सडेक जो company है वो फिलाल leading enterprises app and AI development यह company होती हुई दिखाई देती है जो इसकी specialization है बिल्ड innovative AI solution में और उसके संबंदित business में साथी साथ यह जो है internal preparation के माध्यम से जो consumer facing system है उसे भी यह diverse industry में फैलाते हुए दिखाई देती है और साथी साथ यह global IT service provider भी है x-tech is an awarded winning technology service partner with the proven expertise in Microsoft oracles AWS service x-tech has extensive experience in the proven capability in the business transformation digital transformation business application implementation and integration integration service x-tech has been recognized as the 5,000 company with the Goldman Sachs certified US and one of the 100,000 business entrepreneur program अर्थात कहने का मतलब यह है कि यह जो company है फिलाल ना के बाल इसके साथ Microsoft जुड़ा है बलकि Oracle AWS service यह सब इसके साथ जुड़ते हुए दिखाई देते हैं इसके अलबाद जो information technology समंदी जो चीजे है वो फिलाल यह provide करते हुए दिखाई देती है इसके जुड़ते हुए दिखाई देती है इसके अलबा जो जो इसको करता हुआ दिखाई दिया है जो कि 10,000 प्रोग्राम यह फिलाल चला चुका है उसके लिए तो इसे साब से आप देख रहे हैं यह जो company हैं कितनी जो है ब्राड company देखने को मिल रही है और इसके अलबा यहां आप यह बता रहे हैं कि जो 90 दिन के अंदर इसे यह काम पूरा करके देना है अर्थात यह जो acquisition होना है वो फिलाल इने 90 दिन में पूरा करके देना है और यह जो acquisition जो हो रहा है वो 10 million US डालर में acquisition हो रहा है और 20% का यह जो stock है यह फिलाल यह company खरिदते हुए दिखाई देग इस company के बारे में बता रहे हैं कि यह company जो है 10 फरोडी 2006 को खूली थी इसका जो country है वो भी US से है साथी साथी यह information technology में काम करते हुए दिखाई देती है तो इसे साब से आप देख रहे हैं जो company कितनी broad company है और इसका जो consumer base है वो कितना broad है जिसका फायदा जो है इन फे भी अम company हैं उसमें यह 85,000 जो यह share बेचने वाले हैं डिस investment करने वाले हैं वो इसको फिलाल यह 45 दिन में इनको पूरा करके देना है और इसे इने लबक साथे पंदर करोन रुपया पराप्त होता हुआ दिखाई देने वाला है तो इसे साब से आप देख रहे हैं यह जो company हैं लग यह कर रही है उसका फायदा अब इसे भी यह होने वाला है कि अब यह USA में भी अपना पैर पसारना शुरू करने वाली है और यह बहुत बड़ी बड़ी जो company हैं उनके साथ भी यह जूडते हुए दिखाई दे सकती है यह release के मादियम से यह बताया जा रहा है कि जो इन फे ग्लोबल प्रजेंस बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और इसमें यह 20 परसेंट जो एक्सडेक में एक्क्वायर करने वाली है उससे न केवल इसका ग्लोबल प्रजेंस बढ़ेगा बलका इसके शेयर होल्डों को भी अच्छा खासा फायदा मिलने वाला है और इसी संदर मार्केट में भी उतरता हुआ दिखाई देने वाला है अगर आप इसके बिएसे बेशाइट पर जाके इसको डाउनलेट करके इसको पूरी डीटेल से पढ़ सकते हैं और इसके बारे में और डीटेल जनकारी ले सकते हैं कि इसे पूरे डीटेल से अगर बताने लगे तो य इसलिए आप जो है बेसिक बेसाइट पर जाएए और इसके बारें पूरी डीटेल जनकारी वहां से भी प्राप्त करने की कोशिश करिए अब अगर बात करें अगर डिलेवरी पोजीशन की तो यहां पर आप देख रहें जो तेज फ्रोरी का डेट यहां पर पड़ा हुआ है और यह तेज फ्रोरी को जब मार्केट बंद हुआ था तो उसमें इसमें 19 लाग लगवक सेरों की टोटल ट्रेडिंग होई थी जिसमें लगवक 5 लाग सेर ही डिलेवरी गरूप में उठते हुए दिखाई दिये हैं मातर 25 परसेंट आसाथ कहाने का मतलब यह है इसमें जो हैं वह अच्छा खासा प्रॉफिट बुक करते हुए दिखाई दिये थे और जो इन्वेस्टर हैं मातर 25 परसेंट के आसपार डिलेवरी उठाते हुए नजर इसमें आए हैं लेकिन जब समवार को मार्केट खुलेगा तो आप इसमें जरूर देखिएगा को यह जो परपस के लिए बना जा रहा है सिर्फ जनकारी देने के लिए बनाए जा रहा है अगर आप इन्वेस्मेंट से समद्धित कोई भी नीडे लेना चाहते हैं तो इससे पहले अपने बित्य सलहकार से संपर्ग जरूर करिए और साथी साथ इस कंपनी के बारे में फूल एनलास झाल्र छो इस पहते हैं और से सρस्थलिन समस्सी जरू एन जा रहा है झाल्र झाल्र आ कर दो अझांग करिए गले खने साथने के लिए झाले के लिए पक्टाभ इस ज़ल इस जने झाल़ जर टावजों जा जिए खुआर से साथ झाली करी देश में देशा आवर समस स